हलो जी राम राम सभी को और मैं जो खोया बना बनाई थी तो पिछली वाली वीडियो में तो उसी का ये दूसरा पार्ट है और मैंने उसमें सक्कर और खोया डाल के कड़ाही में रख दिया था और मैं इसकी बर्फी बना रहे हूँ पाहले तो तो सोची थी कि पेड़ा बनाने में थोड़ा बाधने में ज्यादा टाइम लगता है तो यहां पर मैं पीछ लें हूँ बदाम और बदाम इसके उपना डाल दोंगी थोड़ा सा ऐसे करके डाल दोंगी देखने में अच्छा लगेगा और टेस्टी भी लगेगा और बर्फी जो होती है इसको जमा दीजिए और जमाने के बाद फटा-फट काट दीजिए इसमें फिर जैसे गई से उतारते हैं तो फिर अपने को टाइम नहीं देना पड़ता बैसे जो डालना है ट्राइब फूक्स वगएर डाल दीजिए और थोड़ा सा इसको हास से प्रे फिर हम उसको साचे से दबाते हैं जो छपपड़ा होता है तो फिर उसको साचे से दबाते हैं और ये पहले जो खोया रहता है ना पहले तो मुलाइम रहता है और फिर जैसे जैसे ठंडा होने लगता है तो वो कड़ा होने लगता है और उसको बादने के लिए दो-तीन इसको बादने में इसको नहीं है साम की टाइम था तो खेरने चले गई थी फड़ा सा ओठंडा हो जाए और घर में रहते हैं तो बनवा लेते हैं और यह सब काम करने में जैसे पेड़ा बनाते हैं तो उसमें दो तेन लोग चाहिए बादने के लिए तो यहां पे मैं बर्फी जो है जमा दे हूँ और आ गई हूँ छट पे कपड़े लेने के लिए खपड़े जादा मैं नहीं धूले थी बस थोड़े बहुत कपड़े थे हाथ से धूल दे थे और हाथ से मैं ज्यादा कपड़े नहीं धूलती हूँ बस मेरे थे और इन लोग के जो थे उसको मैं बात जाते हूं साम की टाइम में और आप लोग बताइएगा कि आप लोग हो ले क्या जो तयारी है कैसे कर रहे हैं गोजिया वगारा बनाना जो और कुछ बनाते होंगे